हेलो एवरीवन, MATH RUMBLE पर मैं तुषार अगेन आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपके आने वाले Exams के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टॉपिक है हमारा nuclear power plants in India. देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, क्योंकि चाहे आप SSC की तैयारी कर रहे हो, रेलवे की कर रहे हो, banking की कर रहे हो, इवन आप UPSC की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, एग्जामिनर अक्सर ही इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछता है। तो आपको क्या करना है, इस सेशन के काफ़ी अच्छे से नोट्स बनाने हैं, क्योंकि क्या पता कल को आपकी किसी शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चन आ जाए। अच्छे से नोट्स बनाइएगा इस सेशन के, एक या दो पेज के ही नोट्स बनेंगे। और भैया ये मत कहना कि हम तो आलस कर गए, ठंड हो रही थी, रजाई में बैठे थे, वहीं पे बैठ के सेशन देख लिया हमने, तो नहीं, रजाई से बाहर निकलो, नोट्स बनाओ इसके, क्योंकि जो अब इस सर्दी में ही मेहनत कर रहा है, आराम से रजाई से बाहर बैठ के पढ़ रहा है, तो उसी का सिलेक्शन हो रहा है। समझ रहे हो आप? आपका सिलेक्शन नहीं होगा अगर आप रजाई में बैठे रहोगे। जो मेहनत करता है उसी का सिलेक्शन होता है, समझ गए आप? और ऐसा भी नहीं होगा कि मैं केवल इस सेशन में आपको ये बता दूं कि भाई कहाँ कहाँ पे nuclear power plants India के अंदर, नहीं, हम सारी अच्छी चीज़ें जानेंगे, जैसे क्या होता है एक न्यूक्लियर पावर प्लांट, प्लस उसकी वर्किंग क्या होती है, प्लस क्या वो एक्स्ट्रा टर्म्स हैं जिनसे Exams में क्वेश्चन आते हैं। आइए शुरू करते हैं और जानते हैं सबसे पहले क्या होता है एक न्यूक्लियर पावर प्लांट। तो देखिए what is a nuclear power plant, तो कुछ नहीं होता बेसिकली, ये क्या है, एक थर्मल पावर स्टेशन ही है। न्यूक्लियर पावर प्लांट क्या है, एक थर्मल पावर स्टेशन ही है जिसके अंदर जो हीट का सोर्स है, हमारा हीट का सोर्स है वो क्या है, एक न्यूक्लियर रिएक्टर है। क्या है, एक न्यूक्लियर रिएक्टर है। अब ये न्यूक्लियर रिएक्टर क्या होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा, अभी रुकिए, सब्र कीजिए। तो इस न्यूक्लियर रिएक्टर की मदद से क्या होता है, हीट जनरेट होती है और उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। अब कैसे प्रोड्यूस होती है वो मैं आपको एक फ्लो चार्ट अभी बना के दिखा रहा हूँ, बेसिक स्टेप समझा रहा हूँ, वो आप अच्छे से अपनी नोट्स में भी ड्रॉ कर लीजिएगा। तो देखिए जो नॉर्मल एक थर्मल पावर स्टेशन होता है या फिर प्लांट होता है, ठीक है, उसमें क्या होता है, हमारे पास एक हीट का सोर्स होता है। सबसे पहले क्या होता है, हीट का सोर्स होता है। अभी हीट का सोर्स कुछ भी हो सकता है, जैसे कोल हो सकता है, कोई और पेट्रोलियम प्रोडक्ट हो, हो सकता है, या फिर एक न्यूक्लियर फ्यूल हो सकता है। न्यूक्लियर फ्यूल क्या होता है, जो इस न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर यूज होगा हीट को जनरेट करने के लिए। अब इस हीट के सोर्स से हम क्या करेंगे, वाटर, ठीक है, वाटर से हीट करेंगे। इस हीट के सोर्स से हम वाटर को हीट करेंगे और वाटर को हीट करके क्या बनाएंगे, स्टीम बनाएंगे या फिर हाई प्रेशर स्टीम बनाएंगे, हाई प्रेशर स्टीम बनाएंगे। इस स्टीम से क्या होगा, टरबाइंस रन करेंगे हम, टरबाइंस को रन करेंगे, ठीक है। टरबाइंस रन होंगी तो क्या होगा, जनरेटर चलेगा, क्योंकि टरबाइंस क्या होती है, जनरेटर से कनेक्टेड होती हैं, ठीक है। और जब ये जनरेटर रन होगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। समझ गए आप? ये एक बेसिक फ्लो चार्ट है, बेसिक स्टेप्स होते हैं किसी भी नॉर्मल थर्मल पावर स्टेशन के अंदर, चाहे वो न्यूक्लियर रिएक्टर वाला हो या नॉन न्यूक्लियर रिएक्टर वाला हो, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं और कुछ और बेसिक सी बातें मैं आपको बताता हूँ। आगे चलने से पहले थोड़ा सा और जान लो। हाँ, जैसे अब ये न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर जो रिएक्शंस होती है दो टाइप की होती हैं। एक होती है न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है, आपने इलेवंथ या ट्वेल्थ क्लास में पढ़ी होंगी, और एक होती है न्यूक्लियर फिजन। क्या अंतर है दोनों में आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में? नहीं पता तो मैं आप देखिए, आप यहाँ पे बता ही रहा हूँ आपको। न्यूक्लियर फ्यूजन में क्या होता है, दो एटम दो एटम मिलके एक थर्ड बड़ा एटम बनाते हैं। जैसे कि हाइड्रोजन और हीलियम अगर मिलेंगे, हाइड्रोजन और हीलियम अगर मिलेंगे तो क्या बनाएंगे, लिथियम बनाएंगे, ठीक है। और ये जो न्यूक्लियर फ्यूजन है काफ़ी लाइक क्या कहते हैं मुश्किल है। अभी तक हम इस पर केवल रिसर्च ही कर रहे हैं, ऐसा कोई बहुत ज़्यादा हमारे पास कोई रिएक्टर्स है नहीं जिसमें न्यूक्लियर फ्यूजन होता हो। बट हाँ, हाल फिलहाल में आपको पता होगा चाइना से एक न्यूज़ आई थी कि उन्होंने न्यूक्लियर फ्यूजन के अंदर कुछ सक्सेस हासिल करी है, तो उसको भी आपको फॉलोअप रखना है, ठीक है, उस न्यूज़ के ऊपर ही फॉलोअप रखना है। अच्छा, न्यूक्लियर फिजन क्या होता है ये भी देख लीजिए। न्यूक्लियर फिजन में क्या होता है, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट, क्या रेडियो एक्टिव एलिमेंट, ये भी आपको ध्यान रखना है। रेडियो एक्टिव एलिमेंट क्या होता है, एक ऐसा एलिमेंट होता है, केमिकल एलिमेंट है जो टाइम के साथ अपने आप ही डिसइंटीग्रेट होता है, यानी टूटता रहता है। तो एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट हो, होता है, वो क्या होता है, दो छोटे छोटे एटम्स में ब्रेक होता है, ठीक है, दो छोटे छोटे एटम्स में ब्रेक हो जाता है, ठीक है। जैसे कि यूरेनियम आप क्या एग्जाम्पल है, प्लस पोलोनियम एग्जाम्पल है, प्लस आप थोरियम ले लीजिए, ये सारे क्या हैं, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं जिसके जो बेसिकली क्या करते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शंस में यूज होते हैं। चलिए आगे चलते हैं और जानते हैं थोड़ा सा डीप में एक डायग्राम के थ्रू कि एक न्यूक्लियर रिएक्टर क्या क्या मतलब बेसिकली कैसा दिखता है, क्या उसके अंदर कंपोनेंट्स होते हैं, वो सब हम जानते हैं एक बेसिक डायग्राम के थ्रू। चलिए, तो ये आप डायग्राम देख रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, आप इसको बनाइएगा बिल्कुल मत, मैं ये नहीं कहूँगा आप बना लीजिए, हाँ लेकिन जब आपको टर्म्स बताऊंगा आप वो यहाँ पे आराम से सुन लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे ये रिएक्टर वेसल और एक ये चैम्बर। ये जो येलो कलर से आप देख रहे हैं ये एक चैम्बर है, हाई एनफोर्स्ड कॉन्क्रीट का ये बना होता है, ठीक है। अब इस चैम्बर के अंदर क्या होता है, एक न्यूक्लियर रिएक्टर है। अब वो रिएक्टर कुछ कंपोनेंट से बना हुआ है। ये देखिए पूरी जो ये यूनिट है ना, ये ये पूरी एक न्यूक्लियर रिएक्टर है। अब इसके अंदर कुछ कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि सबसे पहला एक ये सेल, ये सेल के अंदर क्या होता है, यूरेनियम हम फ्यूल को भरते हैं। फिर है कंट्रोल रॉड्स, ये जो रॉड्स दिख रहे हैं आपको ऊपर की तरफ, ये कंट्रोल रॉड्स हैं हमारी। इसके थ्रू हम क्या करते हैं, रिएक्शन को अगर हमें कभी रोकना है हम वो कंट्रोल करेंगे, ठीक है। आगे आप देख रहे हैं स्टीम लाइन्स है। अब होता क्या है, जब यहाँ पे रिएक्शन होती है, जब यहाँ पे रिएक्शन होती है तो हीट का फ्लो होता है। उस हीट के फ्लो से क्या होता है, इस स्टीम लाइन के अंदर हाई प्रेशर स्टीम बनती है, ठीक है। फिर then स्टीम आगे की तरफ फ्लो होती है और इन टर्बाइंस को रन करेगी, और जब टर्बाइंस रन होंगी तो हमारे जनरेटर चलेगा, और जब जनरेटर चलेगा तो इलेक्ट्रिसिटी हमारे घर तक आएगी। अब यहाँ पे थोड़ा देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, जब ये हीट यहाँ पे आती है, स्टीम यहाँ आती है, तो हम स्टीम को अगेन क्या करते हैं, ठंडा करते हैं, जिससे क्या हो जाए, ये वापस वाटर में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। तो ये देखिए कंडेंसर है पूरा, यहाँ से ये यहाँ तक का सिस्टम क्या है, कंडेंसिंग का इसका यूनिट होता है। अच्छा, आपने ये तो देखा ही होगा, आप सोचते होंगे भाई ये क्या निकल रहा है ऊपर, क्या धुआं धुआं, ये बेसिकली कुछ नहीं है, ये वाटर वेपर्स ही होती हैं। क्या होती हैं, वाटर वेपर्स ही होती हैं, ठीक है, वाटर वेपर्स होती हैं ये।
अच्छा, वाटर वेपर्स ये काम कैसे करता है आप ये भी जान लीजिए थोड़ा सा, यहाँ पे से क्यों आ रही है वाटर वेपर्स। होता क्या है कि देखिए जब इस स्टीम को ठंडा कर रहे हैं तो ये जो वाटर ये गर्म होगा, होगा कि नहीं होगा, तो हम क्या करते हैं पहले इस गर्म पानी को यहाँ पे लाते हैं, ठीक है। देन, देन हम इसको रन करते हैं इन कंडेंसिंग पाइप्स के थ्रू, ठीक है। और फिर ये पानी को हम एक वाटर का बेसिन है हमारे पास, कूल वाटर बेसिन, इसमें हम रन कराते हैं और देन यहाँ से जो पंप है अगेन इस वाटर को कलेक्ट करती है और फिर से अगेन इस लाइन के अंदर पुश करती है, जिससे क्या होता है लगातार स्टीम हमारी जो यहाँ से पुश हो रही है आगे की तरफ वो वाटर में कन्वर्ट होती रहती है। तो ये एक बेसिक वर्किंग है। अच्छा, यहाँ पे जो ये सबसे इंपॉर्टेंट है कंट्रोल रॉड्स, ये कैसे काम करते हैं। जैसे मान लीजिए ये यूरेनियम का है, बेसिकली एक क्या कहते हैं, मान लेते हैं एक यूरेनियम का हमारे पास ये एक क्या है एटम है। जब ये ब्रेक हो रहा होगा तो कंट्रोल रॉड क्या करेगी, यहाँ से इन दो एटम्स को एब्जॉर्ब कर लेगी, जिससे क्या होगा आगे रिएक्शन फर्दर प्रोसीड ही नहीं होगी, ठीक है। तो ये कंट्रोल रॉड्स का काम है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं ये, आपको पता होना चाहिए। तो चलिए अब आगे चलते हैं और थोड़ा देखते हैं कि इंडिया के अंदर, हमारे इंडिया के अंदर कब ये nuclear energy का बेसिकली शुरुआत हुई या nuclear energy किस तरह से हमारे इंडिया के अंदर आई। तो चलिए चलते हैं। तो देखिए न्यूक्लियर पावर इन इंडिया, तो हुआ क्या था, हुआ क्या था कि नाइनटीन एट, जब हमारा देश बेसिकली आज़ादी हुआ तो नाइनटीन फोर्टी एट, 1948 के अंदर हमारे जो होमी जहांगीर भाभा हैं, होमी जहांगीर भाभा, इन्होंने शुरुआत करी हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम की, ठीक है। हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम की इन्होंने शुरुआत करी और आपको पता होगा इनको हम फादर ऑफ एटॉमिक एनर्जी या एटॉमिक बेसिकली बोल सकते हैं रिसर्च इन इंडिया भी बोला जाता है इनको। तो प्रेजेंटली इंडिया के पास कितने 22 हमारे पास न्यूक्लियर पावर रिएक्टर्स हैं, 22 पावर रिएक्टर्स हैं और ये टोटल मिला के 7480 मेगावाट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हैं, ठीक है। अब इसमें से 18 तो हमारे पास क्या है, high pressurised heavy water reactors हैं और जो चार है हमारे पास वो है लाइट वाटर रिएक्टर्स, ठीक है। ये आपको ध्यान, वैसे इस पे आपको ध्यान नहीं रखना है, ये लाइट और प्रेशराइज पे ध्यान रखिए मत रखिए, आपको ध्यान रखना है कि टोटल 22 रिएक्टर्स हैं हमारे यहाँ। ये रिएक्टर्स हैं, पावर स्टेशंस नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ये जनरेट करते हैं टोटल 7480 मेगावाट्स की इलेक्ट्रिसिटी। ये फैक्ट्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं, बस आप मोटा मोटा याद रखिए कि 22 रिएक्टर्स हैं इंडिया के अंदर। आइए देखते हैं कौन कौन से रिएक्टर्स हैं, कहाँ पर हैं बेसिकली। चलिए आगे चलते हैं। तो, तो देखिए ये हमारी पूरी न्यूक्लियर पावर स्टेशन की लिस्ट, टोटल सात हैं ये न्यूक्लियर पावर स्टेशन और इनके अंदर ही क्या है हमारे 22 रिएक्टर्स हैं, ठीक है। तो आइए देखिए सबसे पहले हमारा तारापुर पावर स्टेशन जो कि महाराष्ट्र के अंदर है और इसके अंदर हम जनरेट करते हैं 1400 मेगावाट्स की इलेक्ट्रिसिटी। टोटल चार यहाँ पे क्या है रिएक्टर्स हैं। आगे हमारा काइगा जो कि कर्नाटका के अंदर, इसके अंदर हमारे पास अगेन चार रिएक्टर हैं और ये 880 मेगावाट्स की इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। फिर अगले दो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोनों एक ही स्टेट के अंदर है, वो है तमिलनाडु। इकलौता ऐसा स्टेट है जिसके अंदर दो एटॉमिक पावर स्टेशन हैं। पहला है कुडनकुलम, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि इसके अंदर हमारे पास जो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पावर कैपेसिटी है, जो इसकी मतलब बेसिकली पावर जनरेटिंग कैपेसिटी वो हाईएस्ट है, ठीक है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अंदर दो रिएक्टर हैं हज़ार हज़ार मेगावाट्स के, तो 2000 मेगावाट्स की इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं और प्रपोज है यहाँ पर 6000 मेगावाट्स की इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का आगे फ्यूचर के लिए। अगला है Kalpakkam, again very important location. इसके अंदर क्या है, दो रिएक्टर हैं 220 मेगावाट्स के, टोटल 440 मेगावाट्स की इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। अगला है हमारा नरोरा एटॉमिक पावर स्टेशन जो कि उत्तर प्रदेश के अंदर है। इसके अंदर भी हम 440 मेगावाट्स की इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करें। वैसे आपके लिए फिगर्स कोई कितने खास इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है पावर स्टेशन और स्टेट। तो देखिए अगला हमारा रावत भाटा, इसको आप राजस्थान में आप कहीं पढ़ेंगे तो राजस्थान एटॉमिक पावर स्टेशन भी लिखा रहेगा, तो आप वो भी देख सकते हैं। ये राजस्थान के अंदर ही है और इसके अंदर हम जनरेट करते हैं 1180 मेगावाट्स की इलेक्ट्रिसिटी। अगला है हमारा ककरापर, ये गुजरात के अंदर है। इनफैक्ट जो फर्स्ट स्लाइड थी उसके अंदर वो ककरापर एटॉमिक पावर स्टेशन की ही इमेज है। इसके अंदर हम 1140 मेगावाट्स की इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। तो आपको बस ये याद रखने हैं कि सातों के सातों ये पावर स्टेशन कहाँ पर हैं, इससे सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और थोड़ा एक मैप के थ्रू भी देख लेते हैं, विजुअलाइज कर लेते हैं कहाँ पर है ये। तो ये देखिए, ये आप एक मैप के थ्रू थोड़ा देख लीजिए। ये रहा नरोरा के अंदर, ये हमारा राजस्थान के अंदर रावत भाटा, ये हमारा ककरापारा है गुजरात के अंदर। अगेन गुजरात की पार से है महाराष्ट्र का तारापुर, फिर है कर्नाटका के अंदर काइगा, और अगेन दो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एक है कुडनकुलम और एक है मद्रास, जिसको आप क्या बोलते हैं, कलपक्कम भी बोलते हैं, ठीक है। ध्यान रखेंगे आप इस बात को। मैप इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैप से आपका एक विजुअलाइजेशन आता है, आप अच्छे से याद रख पाते हैं। तो इस मैप को भी आप ध्यान रखिएगा, एक बार देख लीजिए, इसके स्क्रीनशॉट ले लीजिए कहीं पर, जिससे आप अच्छे से इसे बाद में देख पाए। चलिए आगे चलते हैं। तो देखिए ये हैं कुछ हमारे planned nuclear power plants in India जो कि गवर्नमेंट ने प्रपोज किए हैं आगे चल के बिल्डअप करने के लिए। तो देखिए पहला है हमारा हरियाणा। हरियाणा के अंदर हम बनाएंगे गोरखपुर विलेज के पास। ये गोरखपुर यूपी वाला बिल्कुल नहीं है कि आप ऐसे सोचें कि भाई उत्तर प्रदेश के अंदर जो गोरखपुर है वो है, ये नहीं, ये हरियाणा के अंदर एक विलेज है वो है। फिर राजस्थान में हम बनाएंगे माही बंसवरा के पास, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वाला, ध्यान रखिएगा। फिर मध्य प्रदेश के अंदर हम दो बनाएंगे, एक बनाएंगे छुटका विलेज के पास और एक है भीमपुर के पास। फिर महाराष्ट्र में ये काफ़ी हद तक बन चुका है, पहले भी एग्जाम में पूछा गया है, जैतपुर में बन रहा है अभी, ठीक है ये। फिर आंध्र प्रदेश के अंदर कोबड़ा के पास बनेगा और गुजरात के अंदर हम बनाएंगे छाया मिथी विरदी के पास, ठीक है। एक वेस्ट बंगाल में प्रपोज्ड है, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं।
तो आइए चलते हैं अगली स्लाइड के ऊपर, जिसमें हम अच्छे से देखेंगे एक मैप के थ्रू हमारे plan nuclear power plants plus जो ऑलरेडी बने हुए हैं, बिल्डेड हैं। तो चलिए चलते हैं अगली स्लाइड के ऊपर। तो देखिए यहाँ पे आप बहुत ही आराम से विजुलाइज कर पाएंगे और देख पाएंगे इस मैप के थ्रू जितने भी हमारे पावर प्लांट्स अंडर ऑपरेशन हैं, प्लस जितने भी कमीशनड हैं, प्लस जितने भी अंडर कंस्ट्रक्शन हैं। तो देखिए जैसे ये गोरखपुर वाला मैंने आपको बताया था हरियाणा के अंदर ये रहा, वेस्ट बंगाल के अंदर ये हरीपुर में बनेगा, प्लस ये कोबड़ा आंध्र प्रदेश वाला ये बनेगा अभी। तो ये सारे पावर प्लांट्स अभी बनेंगे। और ये जो देखिए ऑपरेशन के अंदर कौन से मद्रास वाला है, ये कुंडनकुलम है, काइगा है, ये देखिए जैतपुर वाला भी बन रहा है, मैंने कहा था ना अभी बन रहा है, बना नहीं है। और ये हमारा तारापुर है, फिर ये गुजरात के अंदर है हमारा काकरापार, ककरापर, और ये फिर हमारा माही बंसवारा ही बनेगा अभी। तो ये सारे पावर प्लांट्स आप यहाँ पे अच्छे से देख लीजिएगा पूरे आराम से, कोई जल्दबाजी मत कीजिएगा कि चलिए आगे फॉरवर्ड कर लेते हैं वीडियो को, आराम से देखिएगा, ठीक है। तो चलिए अब कुछ और एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं वो भी हम जान लेते हैं जो पहले पूछे गए हैं। जैसे कि सबसे पहले आप देखिए कि जो nuclear energy कमीशन है इंडिया के अंदर वो स्टेब्लिश हुआ था टेंथ ऑफ अगस्त 1948 में। और हाँ, यहीं से हमारे जो होमी जहांगीर भाभा हैं इन्होंने हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम की शुरुआत करी थी, ठीक है। इंडिया का जो ओल्डेस्ट रिसर्च रिएक्टर है वो है हमारा अप्सरा, ये भी आपको पता होना चाहिए, पहले पूछा गया है। फिर अगला है हमारा भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है, वो सिचुएटेड है हमारा कहाँ पे, ट्रॉम्बे मुंबई के अंदर। और है फिर अगला point, India first nuclear power plant कौन सा था, वो था तारापुर एटॉमिक पावर स्टेशन। तो चलिए इन्हीं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के साथ एंड करते हैं हम अपने आज के इस सेशन को। I hope आपको ये सेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ताकि आप कभी भी इस तरह के इंपॉर्टेंट सेशंस को मिस ना करें। चलिए मिलते हैं अगले सेशन में। बाय, टेक केयर, ध्यान रखिए अपना।